Hello my dear friends, welcome to Anoop study zone. Last class में हम लोग देखे थे किस तरीके से कंप्यूटर का विकास हुआ, डेवलपमेंट ऑफ कंप्यूटर, कैसे वहाँ पे लेडी अगस्टा ने आकर के एक पहला प्रोग्राम बनाया, तो ये सारा आपका इंपॉर्टेंट था। आज हम लोग देखेंगे जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के बारे में। कंप्यूटर की पीढ़ियाँ अभी तक कितनी पीढ़ियाँ आई हैं, किस पीढ़ी में किस चीज़ का विकास हुआ था, किस इंस्ट्रूमेंट का विकास हुआ था, वो इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं। ठीक है, चलिए, तो जो कंप्यूटर की पीढ़ी थी, कंप्यूटर की पीढ़ी में जो फर्स्ट जनरेशन कहा जाता है वो कहा जाता है आपका 1942 से 1955 तक को कहा जाता है। जो सन 1942 से 1955 तक था उसको आपका फर्स्ट पीढ़ी का नाम दिया गया है। इसमें आपका वैक्यूम ट्यूब वॉल्व का प्रयोग किया जाता था। इसमें कंप्यूटर जो बनाए जाते थे, इसमें प्रयोग किया जाता था, उसमें जब सबसे मोस्टली था वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग करते थे, और जो सेकेंड होता था वो हम लोग वॉल्व का प्रयोग करते थे। ठीक है, इसमें मशीनी भाषा का प्रयोग होता था। उस समय भी मशीनी भाषा अब बना था, लेकिन लो लेवल का था। क्या था? जो आपका पहला जनरेशन था उसमें लो लेवल का मशीनी भाषा प्रयोग किया जाता था। डाटा को सेव करने के लिए चुंबकीय रिबन का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, जब डाटा जो होता था हमारे पास, जो भी डेटा होता था, कलेक्शन होता था, उसको सेव करने के लिए एक चुंबकीय रिबन होता था। ठीक है, आप जैसे देखे होंगे बहुत पुराना वो एक रील्स टाइप का। ठीक है, तो जो रील्स होते थे, आ, जो बड़े बड़े कैसेट होते थे उसमें रील्स निकलते थे, वो होते थे क्या आपके चुंबकीय रिबन जो मैग्नेटिक वाला होता था। ठीक है, इसके बाद इसमें गणना करने की गति जो थी मिली सेकेंड में थी। किसमें थी? गणना बहुत तेज़ी से किया जा सकता था, मिली सेकेंड्स में इसकी गणना की जा सकती थी। इसका अगर यूज पूछे कि इसका मुख्यतः उपयोग कहाँ किया जाता था, तो जो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर थे इनका मुख्यतः उपयोग वैज्ञानिक अनुसंधान तथा सैन्य कार्य में उपयोग किया जाता था, डिफेंस सिस्टम में उपयोग किया जाता था। जैसे आपका मिलिट्री बेस हो गया, या फिर आपके भारत देश की मान लीजिए अगर सीमा है तो सीमा पे जो रडार प्रयोग किए गए हैं वो सारी चीज़ें उस समय पे इसी फर्स्ट जनरेशन की कंप्यूटर का प्रयोग करके बनाया गया था। ठीक है, हालांकि आज हमारे पास इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी है, रडार सिस्टम सब आ, वेब्स के हो गए हैं, तो उस टाइम पे लेकिन क्या होता था, इसी कंप्यूटर का प्रयोग करके उस टाइम पे सैन्य कार्य, जो भी सैनिक कार्य होते थे, रडार होता था, ये इन सभी चीज़ों का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, तो इसमें आपको मोस्ट चीज़ें क्या-क्या याद रखने वाली हैं। पहला जो आपको याद रखना है वो है कि पहली यह 1942 से 1935 तक का चला था। सबसे इम्पॉर्टेंट है, पूछा जाता है बार बार कि पहली पीढ़ी का काल क्या था, यानी पहली पीढ़ी का जनरेशन क्या था, तो ये 1942 से 1955 तक का था। सेकेंड चीज़ आपसे क्या पूछा जाएगा, इस समय में किस उपकरण का या फिर आप कह सकते हैं किस इक्विपमेंट का प्रयोग किया जाता था, तो वो आपका था वैक्यूम ट्यूब और वाल्व का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, चलिए इसके बाद आपका आता है सेकेंड जनरेशन। तो सेकेंड जनरेशन कब से कब तक होता है, ये आपका होता है 1956 से 1964 तक का। कब तक का चलता है, उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ चौंसठ तक ये आपका सेकंड पीढ़ी होता है। अच्छा, उस टाइम पे ऐसा नहीं था कि आपका पीढ़ी डिसाइड कर दिया गया कि छप्पन से चौंसठ तक पीढ़ी चलेगी। ये आपके आविष्कार के, आपके टेक्नोलॉजी कितने आविष्कार हुए, क्या-क्या उसमें चीज़ें ऐड हुई, उसके हिसाब से क्या किया गया, इसको बांटा गया है। ठीक है, ये आ, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है। दूसरी पीढ़ी का काल क्या था, तो यह 1956 से 1964 तक चला था। इसके बाद विद्युत प्रवाह पास करने के लिए ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया जाता था। इसमें जो विद्युत प्रवाह को पास किया जाता था वो ट्रांजिस्टर की मदद के द्वारा किया जाता था। असेंबली लैंग्वेज यानी असेंबली भाषा का प्रयोग किया जाने लगा। पहली पीढ़ी में क्या था, लो लो लेवल का लैंग्वेज यूज किया जाता था, लेकिन बाद में क्या हुआ, हाई लेवल का हाई लेवल का लैंग्वेज यूज होने लगा। ठीक है, इसके बाद इसमें डाटा संग्रहित चुंबकीय रिबन में होता था, तो डाटा संग्रहण का जो डाटा कलेक्शन का था वो चेंज नहीं हुआ था, उस समय में भी चुंबकीय रिबन ही प्रयोग होता था। गणना करने के लिए तीव्र गति अब जिसे माइक्रो सेकेंड में मापा जाने लगा है, उस समय जो इसकी गणना की गति थी, जो स्पीड थी, वो आपकी माइक्रो सेकेंड्स में थी, यानी कि आपने क्लिक किया वो रिजल्ट आपके सामने होता था, इतनी तेज़ी से वो कैलकुलेशन कर सकता था। इसका जो प्रमुख उपयोग होता था, व्यवसाय तथा उद्योग में कंप्यूटर का प्रयोग आरंभ हुआ था तथा बैच ऑपरेटिंग सिस्टम का आरंभ उसी टाइम पे हो गया था, दूसरी पीढ़ी के दौरान ही 1956 से चौंसठ के बीच में ही बैच ऑपरेटिंग सिस्टम भी आरंभ कर दिया गया था। तो यहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम किस पीढ़ी में लॉन्च हुआ, किस पीढ़ी से आरंभ हुआ, तो वो आपका हुआ दूसरी पीढ़ी से, सेकेंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर से। ठीक है, चलिए तीसरी पीढ़ी देखते हैं। तीसरी पीढ़ी आपकी कब से कब तक थी, तो ये 1964 से 1975 तक चली थी। ये आपका इंपॉर्टेंट पीढ़ी है। इसमें आपका ट्रांजिस्टर के साथ और जो ट्रांजिशन को रिप्लेस करके आईसी का प्रयोग होने लगा। अब आईसी क्या होता है, तो ये होता है इंटीग्रेटेड चिप। ये क्या होता है, आईसी आपका होता है इंटीग्रेटेड चिप। ये विद्युत प्रवाह किए जाने लगा है। ठीक है, जो ट्रांज पहले दूसरी पीढ़ी में क्या था, हम लोग जो विद्युत प्रवाह होता था वो ट्रांजिस्टर की मदद से होता था। तीसरी पीढ़ी में यह आईसी का प्रयोग हो गया, जो आईसी के प्रयोग से हम लोग विद्युत प्रवाह के लिए इसका प्रयोग करने लगे। डाटा स्टोर करने के लिए डिस्क का प्रयोग होने लगा। पहले हम लोग, आप देखेंगे, अगर आप पुरानी कैसेट देखे होंगे, सीडी देखे होंगे, तो इतना बड़ा होता था। इसमें क्या होता था, यहाँ पे एक रील ऐसे बना होता था और इसे साइड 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 ये मैग्नेटिक रिबन बना होता था। ठीक है, कुछ इस तरीके का होता था। वो आपके डीवीडी जो बड़े-बड़े प्लेयर होते थे उसमें लगाया जाता था। लेकिन अब क्या हुआ कि इसके स्थान पे डिस्क का प्रयोग होने लगा। किसका प्रयोग होने लगा? डिस्क का प्रयोग होने लगा, जिसमें आपका सीडी और डीवीडी ठीक है, सीडी और डीवीडी, कॉम्पैक्ट डिस्क और डीवीडी दोनों का प्रयोग होने लगा। तो यहाँ पे जो डाटा स्टोर करने के लिए डिस्क के प्रयोग होने लगा, किसके स्थान पे प्रयोग होने लगा, तो वो आपका जो मैग्नेटिक वायर्स थे उसके स्थान पे। ठीक है, इनपुट तथा आउटपुट उपकरण के रूप में क्रमशः कीबोर्ड तथा मॉनिटर का प्रचलित हुआ। उस समय पे क्या हुआ कि इनपुट और आउटपुट उपकरण में क्रमशः कीबोर्ड, जैसे आप कीबोर्ड जानते हैं, ठीक है, कीबोर्ड और डिस्प्ले के लिए आपका मॉनिटर का प्रयोग प्रचलित हो गया उस टाइम पे। हाई लेवल लैंग्वेज का प्रयोग होना स्टार्ट हो गया, तो ये सेकेंड जनरेशन से ही स्टार्ट हो गया था। इसमें भी क्या हुआ, हाई लेवल लैंग्वेज का प्रयोग किया जाने लगा। गणना करने के लिए गति जो हो गया आपका नैनो सेकेंड्स में हो गया, ten to the power seven इतनी स्पीड हो गई इसकी, यानी कि गणना आपका ये क्विक सेकेंड्स में कर सकता था, आप नैनो सेकेंड जान सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आपका क्या आता है, इसके बाद कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी आती है। चौथी पीढ़ी आपकी लगभग चलती है 1975 से उन्नीस सौ नवासी तक चलती है। ये फिक्स है, आप ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है आपसे। ठीक है, इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया जाने लगा। किसका प्रयोग किया जाने लगा? माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया जाने लगा। गणना करने की गति इसकी पीको सेकेंड में आ गई। किसमें आ गई? इसकी जो गणना करने की गति हो गई वो आपका पीको सेकेंड्स में आने लगा। भंडारण के लिए ऑप्टिकल डिस्क का प्रयोग किया जाने लगा, यानी कि जो आपका अभी तक सीडी डीवीडी था, अब किसका, ओडी का प्रयोग किया जाने लगा, ऑप्टिकल डिस्क का भंडारण के लिए प्रयोग किया जाने लगा। और इसी समय में नेटवर्किंग के क्षेत्र में इंटरनेट, ईमेल तथा वर्ल्ड वाइड वेब का विकास हुआ था। तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ था कि नेटवर्किंग क्षेत्र में इंटरनेट का प्रयोग किस पीढ़ी से किया जा रहा है, तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, चौथी पीढ़ी से, यानी कि फोर्थ पीढ़ी से। आपसे क्वेश्चन अलग पूछ सकता है, ईमेल का प्रयोग किस पीढ़ी में स्टार्ट हुआ था, तो चौथी में। वर्ल्ड वाइड वेब यानी जो डब्ल्यू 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 है वो आपका किस पीढ़ी में स्टार्ट हुआ था, तो ये आपका स्टार्ट हुआ था चौथी पीढ़ी में। तो यहाँ से आपके कितने प्रश्न बने, पहला तो आपका ये बन गया कि चौथी पीढ़ी कब से कब तक चली थी। दूसरा क्या हुआ, दूसरा आपका नेटवर्किंग क्षेत्र में इंटरनेट किस पीढ़ी में स्टार्ट हुआ। तीसरा आपका ईमेल कब स्टार्ट हुआ। चौथा आपका वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्ल्यू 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 का विकास कब हुआ था। ठीक है, चलिए अब इसके बाद हम लोग देखते हैं पांचवी पीढ़ी, जो अंतिम पीढ़ी अब तक चली आ रही है। यह पीढ़ी 1990 से स्टार्ट हुई थी। कब स्टार्ट हुई थी? यह पीढ़ी आपकी 1990 से स्टार्ट हुई थी और अभी तक यह पीढ़ी चल रही है। ठीक है, इसमें क्या-क्या हुआ था, अब जैसे आप देखते हैं लैपटॉप देख रहे हैं, तो लैपटॉप का भी जो प्रयोग हुआ था या लैपटॉप का विकास हुआ था, ये इसी पांचवी पीढ़ी में ही हुआ था।
ठीक है, इसके बाद भंडारण के लिए ऑप्टिकल डिस्क का जो चौथे जो आपका चौथी पीढ़ी थी उसी समय से प्रयोग किया जाता था। पांचवी पीढ़ी में भी आपका ऑप्टिकल डिस्क का ही प्रयोग किया जाता था। इसके बाद आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी विकास हो गया था इस टाइम पे। किसका विकास? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का विकास। ठीक है, इसी समय में लैंग्वेजेस जैसे कि C language, C plus plus language, A C P, high level language, अब तो आपका एक कोटली नया लैंग्वेज आया हुआ है, तो इन सभी का प्रयोग किया जाने लगा है। ठीक है, इसके बाद इसमें ए, आ, प्लग और प्ले का प्रयोग भी शुरू हुआ गया था। किसका शुरुआत हुआ था? प्लग और प्ले का भी शुरुआत हुआ था। प्रोटोकॉल पीसी और जो आपका डेस्कटॉप पीसी कंप्यूटर के जीवन के लगभग हर क्षेत्र में जोड़ दिया गया। ये पांचवें जनरेशन में क्या है, जो आपका पोर्टेबल पीसी है या फिर आपका डेस्कटॉप पीसी है, हर क्षेत्र में जुड़ चुका है। आप एजुकेशन की बात करते हैं तो एजुकेशन में आपका जुड़ा हुआ है, बैंकिंग के सेक्टर में आपका जुड़ा हुआ है, बिजनेस के क्षेत्र में, तो आपके हर क्षेत्र में इस आपके कंप्यूटर को, पोर्टेबल पीसी को जोड़ दिया गया है। ठीक है, इसके बाद आप थोड़ा जान लीजिए कि अभी इतना तो ये ठीक है। इसके बाद इसमें क्या हुआ कि कुछ और नैनो कंप्यूटर का भी विकास हुआ है। नैनो कंप्यूटर क्या होता है? नैनो कंप्यूटर आपका जिसका व्यास एक नैनोमीटर होता है, जिसका व्यास एक नैनोमीटर होता है वो आपका नैनो कंप्यूटर कहा जाता है। इसके मदद से विशाल क्षमता वाले कंप्यूटर के विकास की कल्पना की गई, यानी कि जो संग्रहण क्षमता होती है वो बहुत ज़्यादा है। नैनो कंप्यूटर की जो संग्रहण क्षमता है वो अत्यधिक बहुत ज़्यादा है। और जो आपका लास्ट है वो क्वांटम है। क्वांटम कंप्यूटर बिल्कुल ये एकदम एडवांस टेक्नोलॉजी है। क्वांटम कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि विद्युत किरणों में ऊर्जा इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के कारण होती है, इस कारण एक साथ एक और जीरो की स्थिति में गिना जा सकता है। यानी जो आपका बाइनरी लैंग्वेज है एक और जीरो की स्थिति में गिना जा सकता है। इस क्षमता का इस्तेमाल कर मानव मस्तिष्क से भी तेज चलने वाले कंप्यूटर का विकास किया जा सकता है। हालांकि अभी इस क्वांटम कंप्यूटर का विकास हुआ नहीं है, लेकिन इसका अभी कार्य जारी है। ठीक है, तो ये किसके अंतर्गत आएगा? ये आपकी पांचवी पीढ़ी के अंतर्गत ही आएगा। ठीक है, चलिए, तो ये रहा आपका कंप्यूटर का पूरा विकास। अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो क्लास को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।